अगर आपकी smart android tv का remote काम नहीं कर रहा है तो आप किस तरीके से mobile से अपनी smart android tv को remotely operate कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि इसके लिए आपको अब अलग से कोई by-fi connection की भी जरूत नहीं है तो कैसे आप अपनी realme smart android tv को या फिर किसी भी smart android tv को mobile से as a remote use करेंगे जानने के लिए better understanding के लिए इस वीडियो को complete जरूर देखें दोस्तों आप देख रहे info day stack मेरा नाम हमित वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को subscribe और वीडियो को like करना ना भूले चलिए फटाफट से वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों google tv remote application android tv remote application का updated version है जिससे आप अपनी smart tv को mobile से remote की तरह चला पाएंगे पर इसके लिए आपको कुछ important point ध्यान रखने हैं तब ही आप अपनी tv को अपने mobile से remote की तरह operate कर पाएंगे क्या है वो चलिए जानते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपनी smart android tv को update करना है आपको ये चेक करना है कि आपकी smart android tv में google tv का support आया है कि नहीं आया है update में Bluetooth से pair करना है किस तरीके से आप अपनी tv को और mobile को Bluetooth से pair करेंगे इसके लिए आपको वीडियो आई बटन में मिल जाएगा फिर आपको अपने mobile में google tv को install करना है और उसके बाद में आपको अपने mobile के hot spot से अपनी जो smart android tv है उसके बाइफाइ को connect करना है दोस्तों वीडियो में आगे हमने कुछ ऐसी value tip दी है जो कि आपकी अगर smart tv का remote काम नहीं कर रहा है या फिर जिनकी tv का remote काम भी कर रहा है उनके लिए भी काफी important है तो वीडियो को complete जरूर देखिएगा चलिए देखते हैं कि आँगे क्या करना है तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने mobile में google tv application क को अपने mobile से operate कर पाएंगे यह वाले जो remote है इसकी आपको कोई जरूत नहीं पड़ेगी यदि आपको remote खराब भी हो गया है तो भी आप आसानी से इसे connect कर पाएंगे आपको अपने mobile को अपनी tv से Bluetooth से पेर करके जरूर रखना है जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं हमारा Poco X2 Mobile हमारी Realme TV के साथ Bluetooth के साथ पेर है अब आपको अपने mobile में hot spot on करना है और आपकी TV का Wi-Fi on करके आपके mobile को TV के साथ Wi-Fi से connect करना है और दोस्तों Google TV application का जो remote है उसकी सबसे अच्छी और खास बात यही है कि आपको अलग से कोई Wi-Fi connection नहीं चाहिए है आपके mobile का जो internet है उस उससे ही आपका remote आसानी से work करेगा और आप देख सकते हैं हमारा जो Wi-Fi mobile से connect हो गया है अब हमें आ जाना है अपनी Google TV application में और आपको TV remote पे क्लिक करना है जैसे ही आप TV remote पे क्लिक करेंगे तो आपके पास में इस तरीके से screen आ जाएगी select device और आपके पास जो भी Android TV है उसका नाम नीचे आजाएगा बस यहां से आपको अपनी Android TV सेलेक्ट कर लेनी है और आपको पेरिंग करनी है आपकी TV में जो कोड आएगा वो आपको अपने mobile में डालना है और पेर कर लेना है आपको टीवी को मोबाइल से और बस दोस्तों जैसे ही आप अपना टीवी का जो पेर जाएंगे जैसे होम बटन है बैक बटन है वॉल्यूम अप डाउन के साथ मूट बटन है टीवी को नेविगेट करने के लिए यह टेच पैड भी है साथ में ही आपको वाइस कमांड के लिए गूगल असिस्टेंस का सपोर्ट भी मिल जाता है आपको बस अपने माइक की पर है उसकी स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं और दोस्तों एक वेल्यू टिप यह है आपके लिए कि अगर आपका जो रिमोट है वो कनेक्ट ना हो सेलेक्ट डेवाइस में सर्चिंग पर ही अटका रहे तो आप अपने मोबाइल का जो है ब्लूटूथ ओन कर लें और उससे आप गूगल टीवी अप्लीकेशन की मदब से अपनी रियल्मी स्मार्ट एंड्रोइड टीवी को या फिर किसी भी स्मार्ट एंड्रोइड टीवी को आसानी से रिमोटली अपने मोबाइल से कनेक्ट कर पाएंगे दोस्तों मुझे आसा है कि यह वीडियो आपको पसंद आया लगा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें और इसी तरीके के इन्फोमेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों आप देख रहे थे इन्फोडे स्टैक मेरा नाम है मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब त